Hello everyone, welcome to our online channel. मैं हूं नूरुस्सलाम और आज हम बात करने वाले हैं कि इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम के बारे में जिसका नोटिफिकेशन आया हुआ है और उसकी डेट भी बहुत जल्दी ओवर होने वाली है। और एग्ज़ाम का नाम है navy AA SSR। हम आज बात करेंगे कि भाई ये रिक्रूटमेंट कैसे आ रहा है। बहुत टाइम से बच्चे इसका इंतज़ार कर रहे थे और अच्छी खासी वैकेंसी आई हुई है, बट इसमें कुछ लिमिटेशंस हैं और उस लिमिटेशंस के बारे में और कुछ चेंजेस हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। आज का जो हमारा पूरा जो ये पूरा एरिया रहेगा वो बेसिकली डील करेगा कि इस एग्ज़ाम की क्या एलिजिबिलिटी है, क्या सिलेबस है, पैटर्न क्या है, cut off कैसे डिसाइड होता है। हम इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे और जिन बच्चों का जो भी कन्फ्यूज़न है उस कन्फ्यूज़न को आज हम अच्छे से दूर करेंगे और हम बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पहले शुरू करते हैं कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं भाई, डबल ए का फुल फॉर्म, डबल ए का फुल फॉर्म होता है आर्टिफिशियल अप्रेंटिसशिप, है ना, और SSR senior secondary recruitment, है ना। तो डबल ए और एसएसआर का एक सिंगल पेपर होता है, इसे याद रखिएगा। ये कॉमन पेपर होता है और इसी कॉमन पेपर से ही बच्चे आगे सेलेक्ट होते हैं, ठीक है। बस डिपेंड करता है कि cut off जिसकी, ठीक है, जो ज़्यादा नंबर ले आता है वो डबल ए के लिए सिलेक्ट हो जाता है, जो थोड़ा सा कम नंबर लाता है उससे वो डब एसएसआर के लिए सिलेक्ट होता है, ठीक है। चलो हम बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है और क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है, ठीक है। देखो पहली चीज़ तो याद रखो कि डबल ए और एसएसआर के लिए 500 और 2000 वैकेंसी अप्रॉक्सीमेट ली गई है, बढ़ाई घटाई भी जा सकती है, अगस्त 2021 के बैच के लिए, ठीक है। और वैकेंसीज जो है स्टेट वाइज मैनर में भरी जाएंगी, ठीक है। टोटल 2500 वैकेंसी है जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से सिर्फ 10,000 कैंडिडेट को रिटन एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। ये सिर्फ इसलिए किया गया है कि भैया कोविड के चलते, है ना, ठीक। और अगर हम देखा जाए तो इसमें क्राइटेरिया बहुत सिंपल सा है कि एक रिटन एग्ज़ाम होगा, फिर फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, फिर मेडिकल होगा और फिर आप सिलेक्ट हो जाओगे, ठीक है। और cut off of appearing in the written exam में vary from state to state, और जो cut off होगी वो स्टेट टू स्टेट क्या करेगी, वेरी करेगी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हाँ, अब बच्चों को ये पता होना चाहिए कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, है ना। वो बच्चे डबल ए के लिए क्वालिफाई हैं जिन्होंने 60% या उससे ज़्यादा नंबर प्राप्त किया है ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ मिनिमम एलिजिबिलिटी है। मैथ, फिजिक्स के साथ केमिस्ट्री, बायोलॉजी, कंप्यूटर साइंस में से कोई एक सब्जेक्ट हो, है ना, और वो एमएचआरडी मिनिस्ट्री के द्वारा रिकॉग्नाइज बोर्ड से हो तो वो आप एलिजिबल हो, ये याद रखिएगा। और एसएसआर के लिए एलिजिबिलिटी है 10वीं पास, कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है, इसे याद रखिएगा, ठीक है।
और कैंडिडेट की एज क्या होनी चाहिए? कैंडिडेट 1 फरवरी 2001 से 31 जून जुलाई 2004 के बीच इसकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, इसे याद रखिएगा, रिमेंबर। सिलेक्शन क्राइटेरिया की अगर हम बात करते हैं, सिलेक्शन क्राइटेरिया की अगर हम बात करते हैं तो कोविड की वजह से यहाँ पर, ठीक है, एक एक्सेप्शन है, सिर्फ दस हज़ार बच्चों को बुलाया जाएगा रिटन एग्ज़ाम और पीएफटी के लिए, और जो भी बच्चे शॉर्टलिस्ट होंगे उन्हें तुरंत पीएफटी कराकर उनको, अगर वो सिलेक्ट हो जाते हैं तो मेडिकल के लिए चले जाएंगे, ठीक है। और जो बच्चों का एडमिट कार्ड जारी होगा वो टेन प्लस टू के एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग होगा, है ना। और कट ऑफ जो है, कट ऑफ दोनों तरह की कट ऑफ, किस तरह की, आपका सिलेक्शन के लिए और, और आपका एडमिट कार्ड आने के लिए, दोनों की cut off state wise vary करेगी, इसे याद रखिएगा, ठीक है। हर स्टेट की कट ऑफ अलग होगी, ठीक है। यूपी, हरियाणा, बिहार, इनकी कट ऑफ ज़्यादा होगी, इसे याद रखना। यहाँ से जो भी स्टूडेंट होंगे उन लोगों को ज़्यादा टफ फाइट करनी पड़ेगी, है ना। बाकी त्रिपुरा, मिजोरम, पौंडीचेरी, इन सब एरिया से कट ऑफ लो होगी, चाहे वो आपका, आपका एडमिट कार्ड आने की कट ऑफ हो, चाहे आपका सिलेक्शन की कट ऑफ हो, इसे याद रखिएगा, ठीक है। और रिटन टेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो रिटन टेस्ट जो होगा वो बाइलिंगुअल फॉर्म में होगा, हिंदी और इंग्लिश में आपका ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, ठीक है। और क्वेश्चन पेपर में चार सेक्शन होंगे, ठीक है, English, science, mathematics and general knowledge, ये चार सेक्शन इसमें होंगे ही। और जो भी आपका क्वेश्चन का स्टैंडर्ड होगा वो टेन प्लस टू के लेवल का सिलेबस का एग्ज़ाम का होगा, इसे याद रखिएगा। और आप इसके पैटर्न को समझने के लिए आप W W dot join Indian navy dot go G O V dot in पर जाकर चीज़ों को समझ भी सकते हैं। जिन बच्चों ने फॉर्म नहीं भरा वो फॉर्म भी भर सकते हैं भाई, डेट थोड़ी सी एक्सटेंड कर गई, पाँच मई हो गई, पहले तीस अप्रैल थी, तो इसे याद रखिएगा। एग्ज़ाम का टाइम पीरियड एक घंटा होगा, ठीक है। और जो भी all candidate appear written exam would be subjective to P F T on the same day, ठीक है। उन्होंने फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी उसी दिन देना भी रहेगा, इसे याद रखिएगा, ठीक है। अब फिजिकल फिटनेस टेस्ट में क्या होगा ये समझ लेते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड टेस्ट नहीं है फिजिकल फिटनेस टेस्ट, ठीक है। यहाँ पर सात मिनट के अंदर आपको 1.6 किलोमीटर की एक रेस कंप्लीट करनी पड़ेगी, 20 स्क्वाट मतलब उठक बैठक लगाने पड़ेंगे, दस पुशअप्स लगाने पड़ेंगे, है ना। और जो भी बच्चा इसको कर लेगा वो पीएफटी के लिए क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है। अब मेरिट लिस्ट डबल ए और एसएसआर की जो होती है वो स्टेट वाइज बनेगी, है ना, और वो फिजिकल फिटनेस के बाद ही बनेगी, ठीक। डबल ए में 600 कैंडिडेट को लिया जाएगा, ठीक है। और issued of the call final call letter for the final endorsement medical exam at I N S Chilka, कहाँ पर होगा? I N S Chilka पे होगा। एसएसआर के लिए अप्रॉक्सीमेट 2500 कैंडिडेट को लिया जाएगा, है ना, और उनका मेडिकल होगा कहाँ पर? I N S Chilka में, स्टेट वाइज मेरिट लिस्ट पर, स्टेट वाइज।
ठीक है। The cut off marks of the issue of call up letter is final enrolment medical examination at INS Chilka may vary from state to state for SSR. SSR के लिए ये cut off state to state vary करेगी, लेकिन डबल ए के लिए ऑल इंडिया लेवल पर एक मेरिट बनेगी। तो ये मोटी बात है जो आपको ध्यान रखना है कि भाई एसएसआर के लिए तो मेरिट स्टेट वाइज वेरी करेगी, लेकिन डबल ए के लिए ऑल इंडिया लेवल पर एक मेरिट बनेगी, ये याद रखना, ठीक है। तो डबल ए वाले जो लड़के होंगे उनको ऑल इंडिया लेवल पर फाइट करनी पड़ेगी, उनके लिए कॉमन मेरिट लिस्ट बनेगी, कॉमन कट ऑफ होगा। लेकिन एसएसआर के लिए बच्चों का जो मेरिट होगी वो स्टेट वाइज वेरी करेगी। तो एसएसआर वाले में जो स्टेट जो जहाँ से कम बच्चे अप्लाई करेंगे वहाँ मेरिट कम जाएगी, जहाँ से ज़्यादा बच्चे करेंगे वहाँ पे मेरिट ज़्यादा जाएगी। जैसा कि मैंने भी बताया यूपी, बिहार, हरियाणा, अपने नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं तो वहाँ पर ज़्यादा है, है ना। लेकिन जब हम साउथ में जाएंगे तो वहाँ पर बच्चों की कट इंटरेस्ट कम रहता है, तो वहाँ से कम कट ऑफ जाती है, है ना। कुछ कुछ स्टेट में तो 8-9 नंबर कट ऑफ जाती है और बच्चे क्वालिफाई कर जाते हैं, है ना। और ज़्यादा ज़्यादा कट ऑफ क्या है भी मैं आगे डिस्कस भी करेंगे और उसके बारे में बात करेंगे। चलो अब एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है। एग्ज़ाम का पैटर्न देखो, कॉमन पेपर होना मैंने अभी आपको बताया है ना। कॉमन पेपर में 25-25 क्वेश्चन पर, पर एरिया से आ रहेगा, जनरल नॉलेज में, इंग्लिश में, जनरल साइंस में, मैथमेटिक्स में। 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स का, एक घंटे का समय मिलेगा। सारे क्वेश्चन एमसीक्यूज मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्म में होंगे और ये आपके ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड के क्वेश्चन इसमें भरे जाएंगे, है ना। ट्वेल्थ तक जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उन तरह का स्टैंडर्ड यहाँ पे मेंटेन रहेगा। अब जरा सा देख लेते हैं कि इनका सिलेबस क्या है। सिलेबस के बारे में बात करते हैं तो देखो साइंस एक इंपॉर्टेंट एरिया है, बहुत सारे बच्चे साइंस साइड के होते हैं इसलिए उनको साइंस के बारे में पता ही होता है। तो उसमें physical world, measurement, kinematic, law of motion, work, power energy, motion of system, particle, rigid body gravitation, mechanics, solid, heat, thermodynamic, oscillation, wave, electrostatic, current, electricity, ये सारी चीज़ें आती हैं। Magnetic effect of current, magnetism, electromagnetic induction, AC current, electromagnetic waves, optics के बारे में आता है, उसका डुअल नेचर, एटॉमिक फिजिक्स आता है, semiconductor, principle of communication, metal non metal, organic chemistry आती है। अब देखो यहाँ पे केमिस्ट्री भी आती है, फूड एंड न्यूट्रिशन मतलब आपका ये आ गया बायोलॉजी, है ना, health, physiology, human disease and computer का भी थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे कवर होता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ओवरऑल सब चीज़ें हो रही है। फिजिक्स के पार्ट पर आपका हीट और ऑप्टिक्स का और इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म का अच्छा खासा रोल है, है ना। और नाउ अब अगर हम मैथ की बात करते हैं तो मैथ में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं, ट्वेल्थ का सिलेबस है। Relation and function, logarithmic series, complex number, quadratic equation, sequence and series and trigonometry, पहला पार्ट। फिर Cartesian system and rectangular coordinate, straight line, family of straight line, circles, ये दूसरा पार्ट है। Conic section, permutation combination, vector, exponential, logarithmic series, set, set theory and statistics.
ठीक है। और थ्री डी ज्योमेट्री का probability, function, limit, differentiability, application of derivative, ये सब चीज़ें जो है आप लोगों ने जो ट्वेल्थ में पढ़ी है उन्हीं सबसे आएगा, है ना। अलजेब्रा रहेगी, ठीक है, थोड़ा बहुत कोऑर्डिनेट का अच्छा यूज़ है और आपका डिफरेंशियल इक्वेशन का बहुत यूज़ है। Integration, indefinite integration, binomial theorem, matrix, determinant, definite integrals, इन सबसे भी क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। मैंने अभी लिंक में आपको एक सैम्पल पेपर अटैच कर दिया है, आप चाहो तो वहाँ से सैम्पल पेपर डाउनलोड भी कर सकते हो और समझ सकते हो पेपर का स्टैंडर्ड क्या होगा, ठीक है। और कई सारे और पेपर भी हम डिस्कस करेंगे और इसके रिलेटेड जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो आने वाले वीडियो में हम आपको देते रहेंगे। एक चीज़ याद रखिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे ग्रुप में ज़रूर जुड़ जाइएगा। ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, वहाँ पर जुड़कर आप काफ़ी सारी चीज़ों को पा सकते हो। Telegram Group का लिंक है तो वहाँ पर आप जुड़ सकते हो। चलिए, ये तो बात हो गई हमारे मैथमेटिक्स सेक्शन की। इंग्लिश के पार्ट को बात करते हैं। इंग्लिश का पार्ट भी स्कोरिंग होता है, काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग होता है। पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के बहुत होते हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, ठीक है। इसमें आपका passage, preposition, correction of sentence, active passive में बदलना, ठीक है, indirect, direct, verb, tense, non finite, verbs, punctuation, ये सब आएगा। Phrasal verb, expression, synonym, antonyms, वो meaning of difficult word, adjective का use, compound preposition, determiner, use of pronouns, ये सब बेसिक चीज़ें हैं जो यहाँ पर पूछी जाएंगी। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी। इसका मैंने सैम्पल पेपर आपका डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो सैम्पल पेपर, और उससे आपको काफ़ी चीज़ें पता चल जाएगी। आप हमारे ग्रुप पे भी जुड़ सकते हो, ग्रुप का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, ठीक है। चलो अब इस पर हम और भी वीडियोस बनाएंगे, ये याद रखिएगा। चलो जनरल अवेयरनेस की बात करें तो थोड़ा बड़ा एरिया है, ठीक है। इसमें देखो culture and religion, geography, soil, river, mountain, ports, Indian harbour, freedom movement, थोड़ा बहुत हिस्ट्री वगैरह, स्पोर्ट्स से काफ़ी सारी चीज़ें आएंगी, करंट अफेयर्स आएगा, ठीक है, defense की जो भी एक्सरसाइज होती है और हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में जानकारी वगैरह, बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर मैंने वीडियो बना रखा है, आप उसे देख भी सकते हो, ठीक है। और भारत के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट, उसका heritage and art, dance, history, languages, capital and currency, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर ही मैंने वीडियो बना रखी, ठीक है। फिर हमारे पास इंडिया का नेशनल सिंबल्स है ना, bird, animal, sport, flower, anthem, song, flag, मतलब बेसिक जीके, मेन मेन इंपॉर्टेंट, ठीक है। Common name, full forms, discoveries पूछी जाती है। डिजीज़ एंड न्यूट्रिशन देखो साइंस में यहाँ पर भी है, अवार्ड एंड ऑथर, ठीक है। और रीजनिंग, रीजनिंग का एक छोटा सा एरिया है जो कि पाँच से छः क्वेश्चन कवर करता है।
Spatial numerical reasoning, associated ability, sequence, spelling and scrambling, coding, decoding, ये सारी चीज़ें इसमें आएंगी। अच्छा, एक खास बात क्या है, इसका भी मैंने पूरा सैम्पल पेपर लगा रखा है, आप उस सैम्पल पेपर को ज़रूर देख लेना। अगर आप सैम्पल पेपर को देखोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें बच्चों आपको क्लियर हो जाएंगी, है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब cut off क्या है, cut off का एरिया मैंने खाली छोड़ रखा है क्योंकि देखो मैंने पहले भी बताया था और अभी भी बता रहा हूँ भाई, cut off जो होती है स्टेट वाइज होती है, है ना। अब स्टेट वाइज है, अब तुम कैसे स्टेट से हो, जैसे यूपी से, हरियाणा से, है ना, दिल्ली से, बिहार से, तो ऐसे स्टेट से हो तो भैया भारी पड़ जाएगा, तो मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर cut off जो है चालीस पैंतालीस नंबर तक जाती है सौ में, ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसे ऐसे त्रिपुरा हो, मिज़ोरम है, ठीक है, और ऐसे स्टेट जो बहुत ही मतलब कम पॉपुलेशन वाले हैं, वहाँ पर आठ से पंद्रह नंबर की cut off, पच्चीस नंबर की cut off ऐसे जाती है। तो इसमें ज़्यादा कुछ बताने लायक नहीं है, स्टेट वाइज cut off है, आप अपने स्टेट के हिसाब से मेहनत करो। यूपी, बिहार, दिल्ली, हरियाणा, मतलब नॉर्थ इंडिया के बच्चों को थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करनी है क्योंकि वहाँ पे कंपटीशन टाइट होता है। साउथ इंडिया के बच्चों को थोड़ी कम मेहनत करनी है, क्यों? क्योंकि भाई वहाँ पे कंपटीशन थोड़ा सा कम होता है, पॉपुलेशन कम है तो अपने आप ही कंपटीशन कम है, ठीक है। पॉपुलेशन जहाँ ज़्यादा होगा वहाँ कंपटीशन ज़्यादा होगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, है ना। बेसिकली ये मान के चलो कि भाई वन फोर्थ निगेटिव है, मतलब एक चौथाई निगेटिव है, एक क्वेश्चन का एक नंबर है, गलत करोगे तो पॉइंट टू फाइव नंबर कट जाएगा। तो आपको अपनी प्रैक्टिस अच्छी करनी है, सैम्पल पेपर में मैंने डाला ही है, उसको देख लेना, और भी बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा समय समय के हिसाब से, ठीक है। और अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लो, है ना। मैं और भी वीडियोज़ इससे रिलेटेड डालता रहूँगा और वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुँचाते रहिए बच्चा लोगों, है ना। और हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताना। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय, बाय बाय।